गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Multibagger Hunt में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम किसी स्टॉक के बारे में चर्चा नहीं करने वाले, बल्कि आज की वीडियो में हम बात करेंगे उस शख्सियत के बारे में जिसने कि इंडियन कॉर्पोरेट हिस्ट्री के one of the hostile take over को, one of the biggest hostile take over को फॉइल कर दिया, विफल कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे उस पर्सन के बारे में जिसका जन्म हुआ गुजरात के एक छोटे से गांव में, जिन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत करी एज ए जूनियर इंजीनियर और बाद में आगे चलकर उन्होंने Ambanis, धीरूभाई अंबानी और कुमार मंगलम बिरला जैसे देश के दिग्गज टाइकून्स को भी बिजनेस में मात दे दी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। गुजरात की स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, बैंगलोर का international airport, Kempegowda international airport, और या फिर अगर हम बात करें अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम की, one of the biggest stadium in the world, या फिर अगर हम बात करें लखनऊ के पुलिस भवन की, ये सारे आइकॉनिक प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है एक ही कंपनी ने। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Indian conglomerate, engineering conglomerate Larsen and toubro की। और ये कहानी है और ये वीडियो है Larsen and toubro के one of the longest CEO A.M.Naik के बारे में। अनिल मनीभाई नायक, जिनको पॉपुलरली A.M.Naik के तौर पे जाना जाता था, तो ये one of the longest CEO रहे हैं Larsen and toubro के और एट प्रेजेंट ये ग्रुप चेयरमैन हैं Larsen and toubro के। देखिए दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2018 में इनको एज ए चेयरमैन अपॉइंट किया नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के। तो अगर हम बात करें A.M.Naik के कैरियर के बारे में, तो काफ़ी डिस्टिंग्विश कैरियर रहा A.M.Naik का Larsen and toubro में। इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत करी as a junior engineer in 1965 और 1989 तक आते आते ये l&T के बोर्ड मेंबर में शामिल हो चुके थे। और 1999 में आखिर वो पल आ ही गया जब उन्होंने l&T का सर्वोच्च पद चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और एमडी का पदभार संभाला। देखिए दोस्तों, ये वीडियो A.M.Naik के कैरियर को डिस्कस करने के लिए नहीं है, बल्कि उस इंसिडेंट के बारे में है जब इन्होंने l&T के मैनेजमेंट कंट्रोल की रेस में धीरूभाई अंबानी और कुमार मंगलम बिरला जैसे देश के दिग्गज टाइकून्स को भी मात दे दी। अपनी बायोग्राफी the nationalist में A.M.Naik ने इस बात का जिक्र किया है कि किस प्रकार से उन्होंने l&T का मैनेजमेंट कंट्रोल को Ambanis और बिरला से बचाया। देखिए दोस्तों, इस पूरी कहानी की शुरुआत होती है 1987 से, जबकि धीरूभाई अंबानी ने l&T के शेयर्स को एक्यूमुलेट करना स्टार्ट किया फ्रॉम ओपन मार्केट और 1989 तक आते आते उन्होंने 18.5% की हिस्सेदारी एक्यूमुलेट कर ली 190 करोड़ रुपए देके।
1989 से 2001 तक एक दशक से भी ज़्यादा समय हो गया Ambanis ने पूरी कोशिश करी l&T का मैनेजमेंट कंट्रोल प्राप्त करने की, बट बहुत सारे रीजंस के कारण वो इस बात में सफल नहीं हो पाए। और देखिए दोस्तों, लास्ट में थक हार कर उन्होंने अपना स्टेक कुमार मंगलम बिरला के ग्रासिम को बेच दिया। अभी तक l&T का मैनेजमेंट कंट्रोल अंबानी से लड़ रहा था, अब उनको लड़ना था कुमार मंगलम बिरला से, और यहाँ पे उनकी मदद के लिए, उनको लीड करने के लिए तैयार थे A.M.Naik. A.M.Naik जैसे कि हम पहले ही बता चुके थे 1999 से ही कंपनी के सीईओ और एमडी के पद पे थे, तो उन्होंने कंपनी को काफ़ी अच्छी तरीके से लीड किया ताकि वो अपने मैनेजमेंट कंट्रोल को बचा सके। उन्होंने l&T के सारे एम्प्लॉयज़ को एकत्रित किया, संगठित किया और उनको इनकरेज किया कि वो कंपनी की डेस्टिनी अपने हाथों में ले लें। अपने एम्प्लॉयज़ को दी हुई एक स्पीच के दौरान A.M.Naik ने काफ़ी मोटिवेशनल बातें कही। उन्होंने कहा कि we should perform so well that it should become impossible for anyone to buy shares in our company because good results will make the stock expensive. देखिए दोस्तों, उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ को प्रेरित करते हुए कहा कि हमें कंपनी में इतना अच्छा परफॉर्मेंस देनी है कि गुड रिजल्ट्स के कारण, हमारी कंपनी के गुड रिजल्ट्स के कारण हमारी कंपनी के वैल्यूएशन इतने ज़्यादा हाई हो जाए, हमारी कंपनी के शेयर्स इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएँ कि बाद में आगे चल करके कोई भी कंपनी या कोई भी पर्सन उनको हॉस्टाइल टेक करने की ना सोच पाए। A.M.Naik ने काफ़ी ज़्यादा संघर्ष किया ताकि वो किसी भी तरीके से कुमार मंगलम बिरला की एंट्री को रोक सके l&T के मैनेजमेंट कंट्रोल में। उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर से लेकर के प्राइम मिनिस्टर तक मदद की गुहार लगाई और आखिर जून में 2003 की तक आते आते उनकी ये मेहनत सफल हुई और कुमार मंगलम बिरला इस बात के लिए एग्री हो गए कि वो अपना स्टेक l&T के एम्प्लॉयज़ वेलफेयर ट्रस्ट को बेच देंगे और इसके रिटर्न में कुमार मंगलम बिरला को मिला l&T का सीमेंट डिवीज़न, जिसको कि बाद में उन्होंने नाम दिया अल्ट्राटेक। ये एक विन विन सिचुएशन थी दोनों ही पार्टीज़ के लिए। 2003 के उस इंसिडेंट के बाद से ही ना ही Larsen and toubro ने और ना ही A.M.Naik ने कभी पीछे मुड़कर देखा। जो कंपनी जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र 2000 करोड़ था 2003 में, आज l&T का मार्केट कैपिटलाइजेशन 1,70,000 करोड़ से भी ज़्यादा का हो चुका है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि A.M.Naik ने कितना संघर्ष किया कंपनी को एक इंडिपेंडेंट कंपनी के तौर पर रखने के लिए और अपने एम्प्लॉयज़ को प्रेरित किया कि वो कंपनी की डेस्टिनी अपने हाथों में ले लें। तो अगर हम कंपनी के लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एफ I Is और एफ पी Is hold करते हैं अराउंड 18.88% का स्टेक, इंश्योरेंस कंपनी होल्ड करती है अराउंड 18.80% का स्टेक और इसमें भी primarily L I C of India hold करती है अराउंड 15% का स्टेक। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं जो बिगेस्ट शेयर होल्डर है इस कंपनी में l&T में, वो है government of India indirectly through L I C.
म्यूचुअल फंड्स होल्ड करते हैं 17.15 परसेंट का स्टेक, इंडियन पब्लिक के पास है 21.73 परसेंट का स्टेक, अदर्स के पास 9.38 परसेंट का स्टेक और l&T के एम्प्लॉयज़ ट्रस्ट होल्ड करते हैं 13.56 परसेंट का स्टेक। तो इस प्रकार से जो दूसरे सबसे बड़े शेयर होल्डर हैं l&T में वो है l&T का एम्प्लॉयज़ ट्रस्ट। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि अब ये इम्पॉसिबल है किसी भी कंपनी के लिए इतनी हाई वैल्यूएशन और l&T के एम्प्लॉयज़ ट्रस्ट एक तरफ तो सेकंड बिगेस्ट शेयर होल्डर हैं, तो कोई भी कंपनी अब जो है l&T का हॉस्टाइल टेक ओवर नहीं कर सकती। अभी तक की वीडियो देखने के बाद I am sure बहुत सारे लोगों के मन में Ambanis और बिरला के अगेंस्ट में एक नेगेटिव इमेज बन गई होगी। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मॉरली उनको इस प्रकार के हॉस्टाइल टेक ओवर नहीं करने चाहिए कंपनी के मैनेजमेंट के अगेंस्ट में। उन सभी लोगों को मैं एक आर्टिकल के साथ छोड़ जाता हूँ। लाइव मिंट का एक आर्टिकल है जिसकी हेडलाइंस हैं with 60% stake L and T completes its hostile take over of Mindtree. आगे आप सब लोग खुद ही समझदार हैं, ये एक बिजनेस है दोस्तों, यहाँ पे इस प्रकार की एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. Please channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।